नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूवर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए एंड मुझे सपोर्ट कीजिए। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक न्यूज़ के बारे में, relief to taxpayer regarding late fee for delay in filing form GSTR-3B returns। ये इशू किया गया है फिफ्थ जून 2021, यानी कि आज। तो यहाँ पे relief दिया गया है टैक्स पेयर को रिगार्डिंग late fee, जिन्होंने GSTR-3B returns file करने में डिले किया है। तो यहाँ पे आप नीचे पैराग्राफ में देखेंगे, यहाँ आप नीचे देखेंगे तो पैराग्राफ में मेंशन है नोटिफिकेशन नंबर 19/2021 जो कि फर्स्ट जून 2020 को रिलीज़ किया गया था। इसमें एमनेस्टी स्कीम के बारे में बताया गया था। यहाँ देखिए नीचे में पढ़ रही हूँ, for the registered person who have failed to furnish the return in form GSTR-3B for the months quarter of July 2017 to April 2021 by the due date. जो रजिस्टर्ड पर्सन थे जिन्होंने अपने GSTR-3B return file नहीं किया था एंड फेल हो गए थे, उन्होंने फाइल नहीं किया था। एंड यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको पीरियड भी मेंशन है जुलाई 2017 टू अप्रैल 2020 तक। इस पीरियड के बिटवीन में जिन्होंने अपना GSTR-3B return file नहीं किया था, स्पेशली ये छोटे व्यापारी यानी कि स्मॉल बिजनेस के बारे में किया गया है। तो जो छोटे व्यापारी थे, जो छोटे बिजनेसमैन थे, जिनका बिजनेस प्रॉपरली रन नहीं हो पाया था और वो इस कंडीशन में नहीं थे कि GSTR-3B की returns को फाइल कर सकें, तो यहाँ पे कुछ relief गवर्नमेंट लेके आई है अपने एमनेस्टी स्कीम के थ्रू। आप नीचे देखेंगे तो पीरियड मेंशन है जुलाई 2017 टू अप्रैल 2021। एंड यहाँ देखिए जिसका रिटर्न नील जाना था, if return furnish between first June 2021 and thirty first of August 2021। तो यहाँ पे पीरियड मेंशन है, इस पीरियड के बिटवीन में आपको अपने GSTR-3B की रिटर्न फाइल करनी है। अगर आपने अपना GSTR return जो है फाइल नहीं किया है कब से, जुलाई 2017 टू अप्रैल 2021, जिसमें कि आपका GST return जो है वो नील था एंड नील जाना था, आपने फाइल नहीं किया, तो अब आप कर सकते हैं फर्स्ट जून 2021 से लेके थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त 2021 तक। एंड यहाँ पे इस पीरियड के बिटवीन में आप करेंगे तो late fee payable waived in excess of 500 rupees. तो आपको सिर्फ 500 rupees as a late fee pay करना होगा। किस पीरियड के बिटवीन में, जुलाई 2017 टू अप्रैल 2021। एंड इसके बाद देखिए अगेन यहाँ पे मेंशन है जुलाई 2017 टू अप्रैल 2021, बट यहाँ पे आप पहले देखेंगे तो यहाँ पे नील था एंड नीचे आप देखेंगे तो नॉट नील, यानी कि जिसका टैक्स बनता था एंड जिन्होंने अपना GSTR-3B return file नहीं किया था उनके लिए यहाँ पे बताया गया है यहाँ पे देखिए जो पीरियड है इफ़ रिटर्न फर्निश बिटवीन, तो जो पीरियड है वो सेम है first June two thousand twenty one to thirty first of August two thousand twenty one के बिटवीन में अगर आप करेंगे, इस पीरियड के बिटवीन में आपको करना है तो जो late fee पेबल है वो है आपका वन थाउजेंड। तो पहले क्या था, अगर आपका कोई भी टैक्स नहीं बन रहा था, नील रिटर्न जानी थी, तो उस केस में फाइव हंड्रेड। अगर आपका टैक्स बन रहा है एंड कुछ टैक्स लाइबिलिटी है आपके ऊपर एंड आपने G S T R three B return file नहीं किया था, तो उस केस में वन थाउजेंड आपको as a late fee pay करना पड़ेगा। नीचे आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे क्लासीफाइड किया गया है रजिस्टर्ड पर्सन को। सबसे फर्स्ट पॉइंट में फाइव हंड्रेड late fee रखी गई है उस रजिस्टर्ड पर्सन की जिसकी G S T R three B return nil जानी थी, उसके लिए फाइव हंड्रेड है। सेकेंड पॉइंट में देखेंगे रजिस्टर्ड पर्सन जिसका turnover up to one point five crore है, उसके लिए यहाँ पे टू थाउजेंड, यानी कि जिसका turnover up to one point five crore है एंड उसने अपनी G S T R three B return file नहीं की थी, तो उसके लिए यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज़ जो है late fee रखा गया है। एंड जो थर्ड वाला पॉइंट है tax payer having an aggregate turnover more than rupees one point five crore and up to rupees five crore और अपने उसने G S T R three B return file नहीं की है, तो उसके लिए जो late fee है वो फाइव थाउजेंड है। तो हमने यहाँ पे सारे late fee जो है वो कैटेगरीज वाइज देखा। सो, इस वीडियो में हमने देखा जो relief दिया गया है टैक्स पेयर को रिगार्डिंग late fee, जिन्होंने अपने G S T R three B returns timely file नहीं की है, उनके लिए यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो है late fee डिफाइन की गई है, जो मैंने वन टू वन यहाँ पे डिस्कस की आप सभी लोग के साथ। I wish ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.